Hello everyone, good morning and जय हिंद। मैं विवेक आप सभी का स्वागत करता हूँ Exampuhr Defence Warrior YouTube channel पे। तो Coast Guard का एग्जाम भी एक तरीके से नजदीक आ गया। अभी मैंने इस पे एक वीडियो किया है, इसको लेके, डॉक्यूमेंट को लेके क्या क्या आपको तैयार करना उसको देख लीजिएगा एक बार। तो वीडियो वाले सेक्शन में आपको मिल जाएगा सब कुछ कैटेगरी वाइज। अगर आपको और भी कोई डाउट लग रहा है Coast Guard से रिलेटेड तो आपको मैं वीडियोस के थ्रू बता दूंगा, पहुंचा दूंगा आप तक, आप पूछ सकते हो। और साथ ही साथ वीडियो को पूरा देखने के बाद कमेंट जरूर क्या करो कि कैसा लगा आपको वीडियो, क्योंकि आप लोगों का कमेंट ही है जो हमें प्रमोट करता है, बहुत ही मोटिवेट करता है, ठीक है। आप लोग वीडियो को लाइक कमेंट जरूर किया करो, अगर शेयर नहीं करना चाहते तो भी शेयर कर दोगे तो बहुत बेहतर रहेगा, ठीक है। ये सब सारी चीजें इसीलिए होती है कि थोड़ा सा हमें भी प्यार मिले आपसे। आप जो भी चीज डाउट हो ना आप जरूर पूछो, ठीक है। आगे बात करते स्टार्ट करते हैं इस इवेंट को। इसमें हम लोग बात करने वाले हैं कि INDIAN COAST GUARD में मेडिकल स्टैंडर्ड क्या क्या होता है। फिजिकल स्टैंडर्ड हम लोग बाद में डिस्कस कर लेंगे, क्योंकि हम लोग दौड़ वगैरह सब कुछ देख लेते हैं, लेकिन मेडिकल क्या होता है, मतलब एग्जैक्ट बात बताओ कि क्या क्या चीजें हमारे बॉडी पार्ट में चेक होती है और कैसे कैसे परफेक्ट रहना चाहिए, ठीक है। तो ये आपके मन में डाउट होगा, बहुत सारे बच्चों के मन में डाउट होता है, तो इस वीडियो में हम लोग उसी चीजों को थोड़ा डिटेल में समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो INDIAN COAST GUARD GD, DB और YANTRIK, ये तीनों पे लागू होता है, पहले बता दूं। और तीनों की बात करेंगे तो तीन चार कैटेगरी आपका डिसाइड होता है मेडिकल को लेके। जैसे कि सबसे पहला, सबसे पहला आपका हाइट, वेट एंड चेस्ट नापा जाता है, यानी कि आपकी हाइट कितनी है, हाइट कितनी रिक्वायरमेंट होती है, उसका वेट आपका कितना है और उसके चेस्ट एक्सपेंशन कितना ये। इसके बाद आपका हेल्थ टेस्ट होता है। हेल्थ टेस्ट यानी कि आपको कार्डियो वगैरह तो नहीं, नहीं यानी कि हार्ट अटैक वगैरह की प्रॉब्लम, बीपी की, ये सारी चीजें। फिजिकल टेस्ट होता है, यानी आपका अपीयरेंस कैसा, आपके शरीर में कोई अंग ऐसे थोड़ी हाथ टेढ़ा उड़ा तो नहीं ना है। और फिर प्राइवेट पार्ट टेस्ट होता है, ठीक है, यानी हाइड्रोसील वगैरह ये सारी चीजें चेक होती है। तो बारी बारी सारे पॉइंट पर हम लोग डिस्कशन करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं हम लोग हाइट, वेट एंड चेस्ट, ये क्या होता है, आइए देखते हैं इसको कैटेगरी वाइज। तो हाइट आपका कितना होना चाहिए, आपका होना चाहिए 157 सेंटीमीटर अगर आप नॉर्मल जगह से हो। अगर आप पहाड़ी एरिया से हो, चाहे आप इधर से हो, उत्तराखंड से हो जाओ या किसी भी पहाड़ी एरिया से जहां पे हाइट कम माना जाता है, तो वहां पे 152 है। और सिक्किम वगैरह का 157, 155 है, ठीक है, 152, 155 और 157, ये तीन वेट हाइट होते हैं। तो बेसिकली मेजर हाइट क्या होता है, 157 सेंटीमीटर होता है। आगे बात करेंगे लोग, जैसे हिमाचल प्रदेश हो गया 152 में हो जाता है ना, 152 हो जाता है, 153। आइए आगे बात करते हैं, इसमें देखते हैं चेस्ट। अब चेस्ट क्या होता है, 5 सेंटीमीटर का मिनिमम एक्सपेंशन चाहिए। अब ये जो चेस्ट हो गया या फिर मैं वेट की बात करूंगा, ये सारी चीजें ना हाइट और एज पे डिपेंड करती, ठीक है, हाइट और एज पे डिपेंड करती। ये हम कभी भी एक एग्जैक्ट चीज नहीं बता सकते। बस हाँ एक चीज बोल सकते, चेस्ट में हमें एक्सपेंशन से मतलब होता है, यानी हमारा चेस्ट अभी जितना है ना, आपका एक्सपेंशन करने पे 5 सेंटीमीटर आना चाहिए। मतलब ऐसे खड़ा हूं मैं, ऐसे फुलाऊं तो 5 सेंटीमीटर फर्क आना चाहिए ना, समझ रहे हो, होता है ऐसा करते हो तुम।
है ना। <laughs> अब देखो, ठीक है बाबू, हाइट एंड एज, ये थोड़ा सा लंबा चार्ट होता है, बड़ा सा, और इस पे मैं वीडियो कर चुका हूं, इसके लिए कोस्ट गार्ड के लिए अलग से मैं वीडियो कल कर दूंगा, ठीक है। तो हाइट और एज इसका अलग से वीडियो मांगता है, पांच छह मिनट दस मिनट यही वीडियो खाता है, पूरा बड़ा सा चार्ट होता है, इतनी हाइट इतना उम्र तो इतना वेट होना चाहिए, ऐसे होता है ना। तो इस पे मैं कल वीडियो कर दूंगा प्रॉपर तरीके से, बट ये समझ लीजिएगा कि इस हाइट पे अलग वेट होता है, आपकी हाइट ज्यादा अलग वेट होगा, आपकी हाइट ज्यादा है अलग वेट होगा, आपका उम्र कितना उस पर डिपेंड करता है। तो ये थोड़ा सा आपको मैं अलग से बता दूंगा स्पेशल इसी वीडियो को ना। फिलहाल देखा जाए तो आपकी हाइट क्लियर हो गई, आपका चेस्ट में एक्सपेंशन पांच सेंटीमीटर का मांगता है। नेक्स्ट कैटेगरी की हम लोग बात करेंगे तो यहाँ पे बात होगी आपकी हेल्थ टेस्ट की। किसकी? हेल्थ टेस्ट की। तो इसमें सबसे पहले आता है आपका ईसीजी, ईसीजी, ठीक है। इसमें क्या होता है, आपका हार्ट का जो भी प्रॉब्लम है आपके शरीर में, ये सारी चीजें, पल्स वगैरह, ब्लड प्रेशर वगैरह, मतलब हर मैक्सिमम चीजें, बीपी तो नहीं बोलेंगे <laughs> इसके अंदर बीपी नहीं आएगा, लेकिन हाँ कार्डियो वगैरह, ठीक है, कार्डियो वगैरह यानी दिल की प्रॉब्लम कुछ भी ऐसा रहता है तो ईसीजी में सारा चीज रिपोर्ट आ जाता है। तो ये सबसे पहला और सबसे मेजर टेस्ट माना जाता है, क्योंकि आप जॉब करने जा रहे हो डिफेंस की, पता चला <laughs> प्रेशर में आके हार्ट अटैक ही आ गया आदमी को। तो इसीलिए इंडियन आर्मी को, इंडियन चाहे किसी भी कैटेगरी में चले जाओ, coast guard, navy, air force, इसीलिए इतना स्ट्रांग माना जाता है कि तुम आसमान से उड़ा दो तो भी हमें फर्क ना पड़ता, तुम जमीन के अंदर घुसेड़ दो तो भी हमको फर्क ना पड़ता, हमें जहां रखना वहां रखो, हम तैयार हैं हर सिचुएशन में। तो सबसे पहला टेस्ट क्या है आपका ईसीजी है ना। आगे बात करेंगे next blood and urine test, यानी कि आपके ब्लड में कोई इंफेक्शन तो नहीं ना, कोई वायरल तो नहीं ना, यूरिन और ब्लड इन दोनों सी चीज से सब कुछ पता चल जाता है। एक होता है स्टूल, इसको भी टेस्ट करते हैं, बट यहाँ पे नहीं होता कोस्ट गार्ड में, आई थिंक आर्मी वगैरह में वो ज्यादा होता है, तो उससे भी बहुत सारी बीमारी का पता चल जाता है। ओके, आगे बात करेंगे हम सभी लोग, नेक्स्ट आता है बीपी टेस्ट, यानी ब्लड प्रेशर आप सभी को पता है। नॉर्मली आप लोग गए होंगे कभी भी, कभी तबीयत किसी की खराब हुई, कभी न कभी आदमी कभी न कभी विजिट करता ही है हॉस्पिटल, कभी भी गए होंगे तो एक पट्टी लगा के ऐसे वो ऐसे दबा दबा के प्रेशर नहीं बनाते, वही वाला वो ऐसे ऊपर जाता है साइड में, ये बीपी टेस्ट हो गया ना, ये आपका होगा। फिर एक्सरे होगा, यानी आपके बॉडी पार्ट में, मतलब कोई भी जो बोन है, क्योंकि बोन सामने से तो नहीं दिख पाएगा आदमी के अंदर कितने बोन है, कहीं पे फ्रैक्चर वगैरह तो नहीं ना है ना, तो उस चीज को हम लोग एक्सरे से देखते हैं, खासकर चेस्ट वगैरह को प्रॉपर तरीके से चेक करते हैं कि कहीं कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। आगे बात करते हैं, इसके बाद आपका चेक होता है मेडिकल वाले में, ब्लड हीमोग्राम चेक, चेक, चेक होता है आपका, यूरिन हो गया पूरा, बायोकेमिस्ट्री चेक होता है, ब्लड शुगर, यानी आपके जो खून में शुगर वगैरह की क्वांटिटी तो नहीं ना, ये ब्लड और यूरिन वाले में आ जाता है ना, जब आपका खून और यूरिन निकालेंगे उसी में सारा चीज आ जाता है, यूरिन वाले में आ गया, फिर सीरम कोलेस्ट्रॉल हो जाता है, यूरिया, यूरिक एसिड, और फिर आपके सीरम बाइल बायोलॉजिकम S G O T S G P T, अब ये थोड़ा सा मेडिकल टर्म है। एक्सरे आपका इसका बता दिया मैंने, अल्ट्रासाउंड और अल्ट्रासोनोग्राफी ये हो गया, ठीक है, ये सारी चीजें हो जाएंगी। ओके, ये फीमेल, फीमेल का तो हमारे यहाँ सीन है नहीं, तो इसको हम लोग नहीं इंक्लूड करते हैं। ये मान चलो बस यही ऊपर ऊपर वाला आपका हो जाता है, जितना भी बताया वही, ठीक है, जितना भी बताया आपको मैंने वही। एक्सरे हो गया आपका, बीपी टेस्ट हो जाएगा, ब्लड एंड यूरिन टेस्ट और ईसीजी, ये आपका किस में आ गया, ये सारा चीज आपका आ गया, ये सारा चीज आपका आ गया किसमें, हेल्थ टेस्ट में। अब आते हैं फिजिकल टेस्ट, फिर प्राइवेट पार्ट टेस्ट। तो फिजिकल टेस्ट में आपका मेजरली किससे गुजरना होता है, फिजिकल टेस्ट में आपका गुजरना होता है कि आपको आई, आई इंस्पेक्शन होता है, यानी कि आपकी आंख की रोशनी कैसी है, और आंख की रोशनी छह बाई छह मांगते परफेक्ट, ठीक है, चश्मे के साथ और बिना चश्मे वाले दोनों एलिजिबल होते हैं। ऐसा मत सोचना चश्मा है तो एलिजिबल नहीं होगा, बिल्कुल एलिजिबल हो, लेकिन चश्मे के बाद छह बाई छह हो जाना चाहिए। और बिना चश्मे के छह बाई नौ भी ले लेते हैं ना, छह बाई नौ इनका होता है मिनिमम, मतलब वर्स्ट आइज सबसे कम से कम रोशनी सिक्स बाई नाइन भी ले लेते हैं बिना चश्मे का, लेकिन चश्मे के साथ सिक्स बाई सिक्स होना चाहिए परफेक्ट। अब इसमें क्या होता है, आपका कलर ब्लाइंडनेस टेस्ट भी होता है। कलर ब्लाइंडनेस यानी कि आपको ऐसे पैचेस दे देंगे, इसके अंदर संख्या कोड लिखा रहेगा, आपको इसको पढ़ना होगा। जैसे इसको पढ़ के बताओ कितना लिखा है, बारह लिखा है, इसको आठ, ये छह, देखो मैं अभी चश्मा नहीं लगा लेकिन फिर भी देख ले रहा हूँ, ट्वेंटी नाइन, फिफ्टी सेवन। सर इसमें तो पढ़ ही लेंगे, नहीं, जिसको कलर ब्लाइंडनेस होगा ना उसको इसमें और इस कलर में अंतर नहीं समझ में आएगा। ये दोनों ऑरेंज लगेंगे, ये दोनों ऑरेंज येलो का पेयर लगेंगे, आपकी आंख से ही ना तो ये दिख जा रहा है। जिसको कलर ब्लाइंडनेस का प्रॉब्लम है ना तो ये नहीं पढ़ा जाता सही से। ओके, दूसरा इसके बाद आई में ही आता है ये वाला आई विजन टेस्ट। ये आपको याद होगा कि दूरी पे, इतना दूरी पे कोई डिस्टेंस पे रखा रहता है, डेस्कटॉप डिजिटल बोर्ड आजकल चल रहा है, तो उसमें पढ़वाया जाता है। पहले बड़ा लेटर रखते, फिर छोटा, फिर ऐसे कर करके एकदम लास्ट तक आते हैं, उस हिसाब से आपको रेटिंग दी जाती है। और ये होता है आई टेस्ट का पार्ट एक। ओके, आगे बात करेंगे इसके साथ साथ आई टेस्ट में ना फिजिकल टेस्ट का भी आई होता है, आई टेस्ट होता है। जैसे कि आंख में कहीं कट वगैरह तो नहीं ना, कोई प्रॉब्लम तो नहीं ना, वो अलग हो जाता है, ठीक है। आगे बात करेंगे हम लोग फ्लैट फुट, ये फिजिकल में चल रहे हैं हम लोग। इसके बाद फ्लैट फुट टेस्ट, यानी कि आप सभी को पता है जो आपका पैर है ना ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है, ऐसा नहीं होना चाहिए और ऐसा भी नहीं होना चाहिए, ये दोनों खराब है, ये दोनों खराब है। ऐसा चलने में दिक्कत ये होता है कि आपका पैर तो बैलेंस रहता है, जैसे आप पैर रखते हो थप से बैलेंस हो जाता है, लेकिन वो चिपकता है, जैसे हाथी का पैर हो गया, हाथी कभी भी तेज नहीं दौड़ सकती, देखिएगा। और घोड़े का पैर देखोगे उसका ऐसे होता है, कभी भी घोड़े का पैर एकदम पूरा ऐसे फ्लैट नहीं होता है, ठीक है, कभी देखना ध्यान से। और हाथी का एकदम फ्लैट होता है, तो हाथी इतना फ्लैट ऐसे वो धप धप ऐसे रख के चलती है, वो हो गया फ्लैट फुट। और घोड़े का थोड़ा सा ऐसे कर्व होता है ना, ध्यान से देखोगे तो ऐसा कर्व होता है, यहां से प्रेशर बना के वो आगे दौड़ता है ना, फिजिक्स में पढ़ोगे आप सभी लोग।
तो घोड़े का पैर इसलिए तेज दौड़ता है और वो ये नॉर्मल पैर है, यही मांगा जाता है। अब जब हम घोड़े का पैर बोले, इसका मतलब चिड़िया का पैर ना हो कि एकदम कर्व ही कर्व बन जाए, दौड़ ना पाओ, ठीक है, उड़ने का अलग चीज है, दौड़ ना पाओ, तो ये दोनों गलत है, ठीक है, इन दोनों को नहीं लिया जाता। ये आपका परफेक्ट पैर होता है। इसका सबसे आसानी से चेक करना, मतलब अगर आपको चेक करना है कि आपके फ्लैट फुट में इशू तो नहीं ना, तो जहां पे भी गीला पानी या गीला पानी नहीं, गीला मतलब मिट्टी है ना, थोड़ी सी गीली मिट्टी हो, वहां पे अपना पैर रखना और देखना क्या इस टाइप का डिजाइन बन रहा है तो सही है। या फिर अपने कलर, अपने पैर पे नीचे कलर लगा दो और एक पेज पे ले जाके या कहीं पे रखो और देखो उसका डिजाइन कैसा आ रहा है। ऐसा आ रहा है तो सही है। अब ऐसा आ रहा है कि यहां से कट रहा है, यहां से कट रहा है तो गड़बड़ है, और एकदम ऐसे आ जा रहा है तो भी गड़बड़ है, ठीक है, ये देख लेना। आगे बात करेंगे नेक्स्ट टेस्ट जो आपका इसमें आता है वो आता है आपका कैरी एंगल। कैरी एंगल यानी आपका हाथ, जब आप हाथ सीधे करते हो तो ये कैसे बन रहा है, ऐसे पहले ऐसे कराते हैं, ठीक है, ऐसे कराते हैं, ऐसे मारेंगे समझ में आ जाएगा उनको कहाँ गड़बड़ है। कैरी एंगल, कैरी एंगल में नॉर्मल ये वाला रहता है, यानी कि आपको 5 से 10 डिग्री का एंगल बनना चाहिए, 5 से 10 डिग्री का एंगल बनना चाहिए। अगर एकदम सीधे, कहाँ गया निगेटिव एंगल, सीधे एक तरीके से इसको समझ सकते हो, अगर सीधे या फिर निगेटिव एंगल है तो आप सभी का कितना होगा, ये आपका निकल जाता है, ये भी आपका निकल जाता है, ज्यादा हो या कम हो। तो नॉर्मल के लिए क्या होना चाहिए, हल्का सा कैरिंग एंगल रहना चाहिए। देखो ये लाइन सीधे आ रही आनी चाहिए, लेकिन सीधे नहीं आता, ये ये कुछ टेढ़ा जाता है। जब आप हाथ सीधे करते हो देखो हाथ, मेरा हाथ सही है ना, मैं चेक कराया हूं, मेरा भी हुआ था, ठीक है, ये है। अगर मेरा हाथ देखो इस लाइन को अगर ध्यान से पकड़ो, इस सरफेस को पकड़ो, ये ऐसे जाना चाहिए ना पूरा परफेक्ट, ये हल्का सा क्या है गैप एंगल का, तो ये वही चीज रहना चाहिए। अगर नहीं है तो दिक्कत है। ऐसे करते तो ज्यादा समझ में आ जाता है। ऐसे हाथ सीधे करो, हाथ सीधे करो, देखो आगे का हाथ हल्का सा उठा होगा आपका, देखो करके करके देखो सभी लोग, हल्का सा हाथ उठा रहता है, तो ये उठा रहना चाहिए, एकदम परफेक्ट नहीं हो जाता है। परफेक्ट एकदम जबरदस्ती भी करोगे तो भी यहाँ पे दर्द होगा आपको ना, सिंपल वाला। आइए इसके बाद बात करते हैं स्वीटी हैंड, यानी कि आपके हाथ में अगर बहुत ज्यादा पसीना आता है ना तो भी दिक्कत है आपके लिए, क्योंकि जाहिर सी बात है आप कोई भी हथियार नहीं चला पाओगे, सीधी सी बात, तुरंत गीला होने लगेगा, कोई सेटिंग ही नहीं बन पाएगी आपकी, तो ये भी आपका एक इशू रहता है। अगर आपके हाथ में ज्यादा पसीना होता है, या फिर सॉफ्ट हैंड भी इसको बोलते हैं कभी कभी ना, मतलब वो अलग कैटेगरी होता है, लेकिन इसी टाइप का होता है कि आप कभी अपने हाथ को दबाना देखना कितना सॉफ्ट, अगर बहुत ज्यादा सॉफ्ट है तो भी दिक्कत होता है, ठीक है। आर्मी वार्मी में थोड़ा ज्यादा दिक्कत होता है, आप लोगों को कम होगा, लेकिन आर्मी बीएसएफ वगैरह में ये सॉफ्ट हैंड भी बहुत बड़ा इशू बन जाता है। इन सब का सबसे आसान तरीका जो मैं देखा हूं, जो गांव में सभी लोग करते हैं, वो क्या करते हैं, अभी ठंडी का मौसम ही आ रहा है, तो सुबह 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 ना जो घास रहती, घास हो ना, मतलब ज्यादा बड़ी नहीं, छोटी छोटी घास हो, उस पर हाथ रगड़ो थोड़ा सा ना, उससे क्या आपका हार्ड भी होता है और पसीने वाला प्रॉब्लम भी कम होता है, ठीक है। आगे बात करेंगे हम सभी लोग नेक्स्ट डेंटल टेस्ट, यानी कि आपका दांत चेकिंग होगा। दांत में 14 पॉइंट नेसेसरी होता है। जब हम पॉइंट की बात करते हैं तो इसको थोड़ा ध्यान से देखिएगा। यहाँ पे टोटल होता है आपके पास 32 दांत। क्या होते हैं? 32 दांत होते हैं। तो इसको 16 और 16 दांतों में बांट लीजिए, 16 और 16 दांतों में बांट लीजिए। ये 16 ऊपर और 16 नीचे, ऐसे होता है, ठीक है। ये नीचे वाले दांत, ये ऊपर वाले दांत। 8 दांत इधर होंगे, 8 दांत इधर होंगे। 1 2 3 4 5, एक सेकंड, ठीक है, 1 2 3 4 5 6 7 8, 8 दांत इधर हो गए। ऐसे 1 2 3 4 5 6 7 8 दांत इधर हो गए। अब ये जो स्टार्टिंग वाले होते हैं, ये दो दो पॉइंट वाले होते हैं और ये एक एक पॉइंट वाले होते हैं, ठीक है, एक एक पॉइंट वाले। अब इनको चेक कैसे किया जाता है बता रहा हूं। आपका डेंटल टेस्ट कैसे होगा, एक तो वो ओपन करा के देख लेते, कोई ट्राट वगैरह तो नहीं, नहीं, नहीं पीलापन तो नहीं ना, उसको साफ कर लीजिएगा। आप सभी लोग डेली ब्रश करोगे, पीलापन, काला या फिर सड़ा हुआ दांत हो, सही हो जाता है। ओके, अब इसके बाद बाकी ये जो पॉइंट होता है ये कब मिलता है, जैसे वो आपसे दांत बंद करवाएंगे, कहेंगे दांत बंद करो, हम्म बंद किया आपने, अब वो देखेंगे कितने दांत सेम टू सेम मैच करा है, ऊपर वाला एकदम सेम टू सेम आके नीचे मिल रहा है। सेम टू सेम मतलब ये नहीं कि पूरा बराबर एकदम चिपकना चाहिए, नहीं ऐसा नहीं है, गायब ऐसा नहीं हम लोग। सेम टू सेम का मतलब होता है जो उसका लाइन ऑफ वो होता है एक्शन, मतलब इसका लाइन का जो सेंटर होता है, इसका सेंटर वो मैच कराते कितना इंक्लाइंड है। तो पीछे वाला दो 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 का दो दो पॉइंट होता है ऊपर नीचे मैच करने पे, और आगे का एक एक होता है। ऐसा ही होता है एग्जैक्ट। आई थिंक दो एक और होता होगा या दो ही दो, एक और दो पॉइंट ले सकता है या दो ही होता है। अब सुनिएगा, इसमें चौदह पॉइंट होना जरूरी है, यानी कि ऊपर नीचे मिला के चौदह आपके बनने चाहिए। ओके, अब ये मत सोचना इतने ऊपर इतने नीचे, नहीं नहीं नहीं, यही है, यही है, ठीक है। यही इसके साथ मिलेगा तो दो नंबर मिल जाएगा, इसके साथ मिलेगा तो दो नंबर मिल जाएगा, ऐसे होता है, ठीक है। देख लेंगे आप सभी लोग। इसके बाद देखेंगे दूसरा चीज मैंने आपको बता दिया, टाट भी चेक होता है, यानी कि कालापन पीलापन जो होता है वो सारी चीजें। और दूसरा चीज, कभी कभी मान लीजिए आपके दांत में इशू भी है ना, मान लो आप कहते हो आपका दांत पीछे वाला खराब है, तो भी कोई दिक्कत नहीं रहता। उनका ये कहना होता है जो दांत सही हो सकता है उसको हम लोग ले लेंगे। और दूसरा चीज वो ना, दांत को ऐसे खटखट करवाते हैं, आवाज आ रहा है ना, ये आना चाहिए थोड़ा सा, ये आना चाहिए थोड़ा सा। ये आर्मी वार्मी में थोड़ा सा और बारीक से देखते हैं, आप लोगों में थोड़ा बहुत चलता है, ठीक है। ये देख लीजिएगा, ये आपका दांत का डेंटल टेस्ट वाला है। इसके बाद ईयर टेस्ट होता है, यानी कि कान का, कान का चेकिंग होता है, वही आपका वैक्स वगैरह रहना चाहिए। वैक्स का मतलब अंदर से कान साफ होना चाहिए, जैसे हमारे मम्मी मम्मी लोग करती थी पहले, लकड़ी में कपड़ा लपेट के साफ करती थी ना, वो हो गया नॉर्मल तरीका। एक होता है डॉक्टर वैक्स करता है, तो आप वैक्स काम कान करवा लेना जब चेकिंग मेडिकल करवाने जाओगे। आपकी बार एयरफोर्स में बहुत सारे बच्चों को मेडिकल को री मेडिकल इसीलिए दिया गया था कि उनका ईयर वाला भी प्रॉब्लम था। और मैं ये चीज पहले बताता हूँ, वैक्स करवा लिया करो, ठीक है। और दूसरा चीज सुनवाते हैं आपको एक मतलब कम आवाज में, मशीन जैसे कि ये, ठीक है, इसमें एक तो साफ कर लेते हैं, ऐसा एक मशीन होता है, वो बहुत ही नॉर्मल आवाज सुनवाते हैं, अगर सुन लिया तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, और वो उसमें सब पास हो जाते हैं, सबको सुनाई देता है, ओके। तो एक ये कान वाला होता है, कान वाले में साफ करवा लेना अच्छे से जाने से पहले डॉक्टर के पास, ओके। इसके बाद नौकनी, नौकनी का क्या इशू ये सभी लोग जानते हैं, जैसे पैर आप सीधा खड़ा करोगे, अगर आप देखोगे एकदम पूरा सीधा, जैसे कि इस पोजीशन पे, इस पोजीशन पे, ठीक है, तो अगर आपका ये पैर एकदम टच कर दिया, समझ रहे हो, देखो इसको सिंपल भाषा में समझाता हूं, वरना बहुत सारे लोग कंफ्यूज होते हैं, सीधा करते करते टच हो रहा है, ऐसा सी नहीं है। आप एक काम करो, सबसे पहले अपने पैर का ये वाला पोर्शन टच करो, ये वाला मतलब घुटने वाला, घुटने वाला टच करो सभी लोग, एकदम कंफर्टेबल होकर खड़े होना। जब आप घुटने वाले को सिर्फ घुटने को टच करो तो देखो इधर वाले में गैप बन रहा है क्या नीचे, नहीं बनेगा, बहुत कम बच्चों का ही होता है। अगर बन रहा है तो इशू है। एकदम कंफर्टेबल की बात करो, ये नहीं जबरदस्ती टेढ़ा करके खड़े हो रहा, हाँ सर हो रहा है, अरे नहीं होना भाई, ठीक है, सिंपल तरीके से आप खड़े हो जाओ ऐसे, देखो ऊपर वाला टच कर रहा, नीचे वाले में गैप है, नहीं मिलेगा, बहुत ज्यादा नहीं, थोड़ा बहुत चलता है। ये हो गया एक इशू। एक ये इशू हो गया कि नीचे वाला टच हो जा रहा है, लेकिन खूब कोशिश करने के बाद भी ऊपर वाला नहीं टच हो रहा है। बहुत सारे लड़कों का देखता हूँ ऐसे चलते चलते स्टाइल में उनका पैर ऐसा ही हो जाता है ना, ये बीच में बहुत गैप बन जाता है, तो ये वाला दिक्कत है, ये भी दिक्कत है। और ये वाला नॉर्मल होता है, मतलब कि आपका ये थोड़ा बहुत गैप सेम टू सेम चलना चाहिए, हल्का फुल्का अंतर चलता है, ओके। तो ये इशू आपका होता है। दोनों का रीजन है, इसका ये रीजन है कि जब आप दौड़ते हो तो यहाँ पे ये आपस में लड़ जाएगा, जिसकी वजह से आप कंफर्टेबल होकर नहीं दौड़ सकते, गिर जाओगे, ओके। और इसका रीजन ये होता है कि आपका गैप इतना ज्यादा रहेगा कि कंफर्टेबल कभी बन ही नहीं सकते। परफेक्ट तरीका यही होता है बनने का, ठीक है। नॉकनी इशू ये हो गया। इसका प्राइवेट पार्ट टेस्ट होता है आपका, जिसमें हाइड्रोसील, विसोसील और पाइल्स, ये सारी चीजें चेक की जाती है। तो ओवरऑल मेरे हिसाब से आप सभी को समझ में आ गया होगा कि मेडिकल क्या-क्या चीजों से आपको गुजरना होगा आपकी बात। इसके सिवा भी बाकी चीजें होती है, ठीक है, इसके सिवा भी बाकी चीजें होती, क्या होती है, जैसे कि आपका अपीयरेंस, आपको ना जब सामने खड़े हो जाओगे तो ऐसे एक बार टच करेंगे पूरा और वो समझ जाएंगे। अगर कंधा ऊंचा है ज्यादा तो भी निकाल देंगे, है ना, ये भी होता है। आपका चेहरा, कई बच्चों का ये थोड़ा टेढ़ा होता है ना, बचपन में एक्सीडेंट वगैरह हो जाता है या फिर किसी भी रीजन से, तो भी निकाल देते हैं। ये सारी चीजें मेंशन नहीं होती, लेकिन उनका कहने का मतलब होता है आपका अपीयरेंस भी सही रहना चाहिए ना, बात समझ में। तो ये भी आपका है। अगर आपका सिक्स फिंगर है, सिक्स फिंगर अगर ये ज्यादा एक्स्ट्रा निकला हुआ है तो भी एक रीजन होता नहीं होने का, ठीक है, क्योंकि उसका एक रीजन ये है कि जो दिया जाता सरकार की तरफ से कि जो स्टैंडर्ड जो चीजें आती हैं, मेडिकली हो या फिर आपके कपड़े का हो, को, कोई इंस्ट्रूमेंट हो, कोई आपका हथियार वगैरह आता है, वो पांच फिंगर वाला ही आता है। तो छठा फिंगर वाला आदमी नहीं उस पर कंफर्टेबल हो पाएगा, उसके लिए दिक्कत होगी। और एक एक आदमी के लिए अलग से नहीं मंगाया जाता, ये स्लॉट में ही बनती सारी चीजें, तो इस वजह से ये सारी चीजें होती है, ओके। किसी का चार फिंगर तो भी आप एलिजिबल नहीं होगे, ये सारी चीजें आपको ध्यान देना पड़ेगा। तो उम्मीद करते हैं आपको सेशन अच्छा लगा होगा। अगर आपको लगे इसमें कुछ इंफॉर्मेशन और एड ऑन करना चाहिए तो कमेंट करके जरूर बताना, ठीक है। और साथ ही साथ आपको इंफॉर्मेशन बढ़िया लगा तो ये भी कमेंट करना। आगे हम लोग बात करते हैं, अगर आप सभी लोग एयरफोर्स की तैयारी करना चाह रहे हो जीरो दो दो हजार चौबीस का, जिसका नोटिफिकेशन दिसंबर या जनवरी तक आ जाएगा अच्छे से, और जिसका एलिजिबिलिटी यानी कौन कौन से बच्चे इसका फॉर्म भर सकते हैं, इस पे वीडियो मैं कर चुका हूं, आप सभी लोग जाके देख सकते हैं, वीडियो वाले सेक्शन में मिल जाएगा। तो आप सभी लोग प्रचंड बैच से जुड़ सकते हैं, जो बहुत ही बेहतरीन बैच है, एकदम बेहतरीन टीम के साथ आपके सामने आया। एग्जामपुर ऑफिशियल ऐप इस बैच के अंदर आपको रिटर्न की पूरी कंप्लीट तैयारी कराई जाएगी, एक्स वाई दोनों ग्रुप की। ओके, ट्रिपल नाइन का पढ़ने वाला एग्जामपुर ऑफिशियल ऐप पे इसकी क्लासेज जो एक नवंबर से प्रॉपर स्टार्ट हो जाएंगी और 25 अक्टूबर से आपका डेमो स्टार्ट हो जाएगा बैच में। तो जल्दी जल्दी एनरोल कर लीजिए बिना टाइम वेस्ट किए, क्योंकि जब तक सभी बच्चों का नोटिफिकेशन और फॉर्म भरने का टाइम आएगा तब तक आपकी हम सिलेबस खत्म करके रख देंगे, फिर आप सिर्फ रिवीजन करेंगे। बैच से रिलेटेड कोई भी क्वेरी इस नंबर पे कॉल या फिर इस पे व्हाट्सअप आप कर सकते हो। ओके, उम्मीद करते हैं आपको सेशन बढ़िया लगा होगा। अगर बढ़िया लगा तो कमेंट करके जरूर बताइए, आपके कमेंट का इंतजार रहेगा। और कमेंट करके ये भी बताएंगे कि इंफॉर्मेशन में अगर कोई चेंजेस करना आपके हिसाब से कुछ और भी होता तो जरूर बताना, ठीक है। इंतजार रहेगा आपके कमेंट का, लेकिन बिना कमेंट के मत जाना, कमेंट जरूर करना। ओके, मिलते हैं। हाइट एंड वेट का मैं अलग से वीडियो कर दूंगा कल, आप सभी लोग वेट कर लीजिए। बाकी अगर coast guard से रिलेटेड और कोई इंफॉर्मेशन चाहिए तो जरूर पूछिए, आपके सामने अवेलेबल रहेंगे। मिलते हैं, जय हिंद, जय भारत, थैंक यू।